Hello friends, सत श्री अकाल, welcome back to my channel. तो मैंने बनाई है आलू की कचौरियाँ। तो देखिए कितनी बढ़िया गोल गोल बनी है। और फ्रेंड्स, हमारे यहाँ हो रही है बारिश, तो दो तीन दिन से मौसम काफ़ी ठंडा है और अभी हो रही है बारिश, देखिए कितनी तेज़। तो पहले मैंने सोचा था कि आलू के पराठे बनाऊंगी, तो बारिश देख के मेरा मन हुआ कि मन मौसम बहुत ठंडा हो गया है, बारिश हो रही है बड़ी तेज़, तो क्यों ना kachori ही बना ली जाए। तो स्टफिंग वगैरह सब आलू के पराठे के लिए तैयार की थी, तो बस आलू के पराठे की जगह मैंने बना दी है कचौरियाँ। तो बारिश तो एक बहाना होता है, तो ठंडे मौसम में ऐसी चीज़ें बहुत अच्छी लगती हैं, kachori हुई, पकौड़े हुए, तो मैंने बनाई हैं कचौरियाँ। तो देखिए किस तरीके से बनाई हैं। तो बस यहाँ पे मैंने, मेरे बिल्कुल गोल कचौरियाँ बनती हैं, पहले मुझे आती ही नहीं थी, अब मुझे बहुत अच्छे से आ गई हैं कचौरियाँ। बस यहाँ पे तेल का हाथ लगा के मैंने सारी कचौरियाँ बनाई हैं। हाँ देखिए, बस हाथ इसमें मैंने बिल्कुल भी बेलन चकला यूज़ नहीं किया है, थोड़ा सा तेल लगाकर हाथ पे पेड़ा बनाया है और उसमें जैसे हम आलू का पराठे में स्टफिंग भरते हैं, इस तरीके से स्टफिंग भरेंगे। और बस उसी तरीके से हमने बेलने पे ना बेल के हाथ से ही उसको राउंड शेप दे देनी है, थोड़ा सा तेल लगाकर, जिस तरीके से देखिए मैं कर रही हूँ। बिल्कुल आप इस तरीके से कचौरियाँ बनाओगे ना तो स्टफिंग बाहर निकलती है और ना तेल में जाकर बिल्कुल भी आलू बाहर निकलते हैं। तो बिल्कुल ऐसे आप बनाओगे ना, बहुत अच्छी गोल गोल कचौरियाँ और बहुत टेस्टी बनती हैं। आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो फ्रेंड्स, अभी बारिश हो गई है बड़ी तेज़, तो अभी बच्चों की छुट्टी हो, अब सॉरी छुट्टी का टाइम है, क्योंकि अभी हो रहे हैं साढ़े बारह, तो और छुट्टी के टाइम पे ही इतनी तेज़ बारिश हो गई है। किरत के दादू गए हैं किरत को लेने के लिए और मैं बना रही हूँ उनके लिए कचौरियाँ। और जब वो घर आ जाएंगे तो खुश हो जाएंगे कि हाँ आज बनी है कचौरियाँ, क्योंकि ऐसे जो पकवान होते हैं वो डेली तो बनते नहीं हैं, कभी-कभी मन करता है जब भी बनते हैं। तो आज मौका भी था, बारिश भी हो रही थी, ठंडा मौसम था और ऐसी चीज़ें ठंड में ही अच्छी लगती हैं, गर्मी में नहीं खाई जाती हैं। तो बस फिर आज मैंने पराठे कैंसिल करके बना दिए हैं आलू की कचौरियाँ। तो और सच में बहुत टेस्टी बनी थी, किरत के दादू को भी बहुत अच्छी लगी और किरत को भी बहुत पसंद आई। तो फ्रेंड्स, इस तरीके से बनाइएगा, बहुत अच्छी बनती हैं कचौरियाँ। देखिए मैंने पहले कचौरियाँ बना ली हैं और देखिए कैसे अच्छी गोल गोल कचौरियाँ भी गर्म हैं। ये मेरी आप देख रहे हो प्लेट में kachori, पहले वो मैंने थोड़ा तेल मेरा अच्छे से गर्म नहीं हुआ था, मैंने बीच में निकाल डाल दी थी, तो इस तरीके से उसका आलू बाहर निकल गए थे। तो फ्रेंड्स, आप कैसे एंजॉय करते हो बारिश के मौसम को, क्या बनाते हो, क्या खाते हो? तो देखिए यहाँ पे बस किरत भी आ गया है स्कूल से, गीला नहीं हुआ है, बच गए हैं किरत के दादू भी और किरत भी, दोनों गीले नहीं हुए हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।